Pain killer medicine. Pain killer medicine ऐसी मेडिसिन होती है जिनका यूज़ किया जाता है शरीर में किसी भी तरह का आपके दर्द हो रहा हो उसको दूर करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, किसका उपयोग करते हैं, painkillers मेडिसिन का। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। गाइस, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक होने वाला है पेन किलर मेडिसिन। आज हम पेन किलर मेडिसिन के बारे में जानेंगे कि ऐसी कौन कौन सी painkillers मेडिसिन है जो सबसे बेस्ट और जो सबसे सेफ है और जिसका हम यूज़ कर सकते हैं। और आज हम कम से कम पंद्रह प्लस painkillers मेडिसिन के बारे में पढ़ेंगे, उनके यूज़ के बारे में जानेंगे, Side effect के बारे में जानेंगे और उनकी Dose के बारे में जानेंगे। तो चलो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सबसे पहले painkillers के बारे में बात करते हैं। इसमें आती है Dolo650। ये Dolo650 मेडिसिन है, ये क्या होती है? एंटीपायरेटिक मेडिसिन होती है। इसका हम क्या करते हैं, पेन के साथ साथ अगर फीवर भी है तब भी हम इसका यूज़ करते हैं। एंटीपायरेटिक मेडिसिन किस लिए यूज़ होती है? Use for fever, headache, pain at some of its major therapeutic uses. Normal हम बात करिए मार्केट में किस नाम से आती है, ये Dolo650 के नाम से मार्केट में मशहूर है। आप सबने कभी ना कभी इसके बारे में ज़रूर सुना होगा। इसके अंदर हम बात करें, इसके अंदर PARACETAMOL कितना होता है, 650 mg होता है। और ये मार्केट में किस नाम से आती है, Dolo650 के नाम से आती है। और इसका यूज़ किस लिए किया जाता है, फीवर, हेडेक, पेन के लिए। और इसका अगर मान लीजिए शरीर में जॉइंट पेन हो रहा है आपको, तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। मसल पेन है तब भी इसका यूज़ कर सकते हैं। टूथ है कि मतलब दांत में भी दर्द हो रहा है किसी भी कारण से, दांत में अगर कम दर्द हो रहा है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर ज़्यादा दर्द होता है तो उसके लिए हम अदर मेडिसिन यूज़ करते हैं, हम आपको उसके बारे में आगे बताएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं Dose. आप क्या कर सकते हैं, इसकी Dose की कैसे ले सकते हैं, आफ्टर मील, मतलब आप खाना खाने के बाद इसका एक टैबलेट ले सकते हैं। और आप दिन में तीन से चार टैबलेट, आप दिन में कम से कम तीन से चार टैबलेट ही ले सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको टैबलेट नहीं लेनी चाहिए। और आपको कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह लेनी चाहिए और डॉक्टर की सलाह पे परामर्श से ही आपको दवाई लेनी चाहिए। और आपको इन दवाइयों में कम से कम भी छः घंटे का गैप रखना चाहिए। और आपको कोई भी दवाई लेने से पहले हमेशा डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके Side effects की। सबसे पहले Side effects क्या है, अगर आप इसे लॉन्ग टाइम तक यूज़ करते हैं तो आपका क्या हो सकता है, लीवर डैमेज हो सकता है। अगर आप एक साथ काफ़ी सारी दवाइयाँ खा लेंगे, मान लीजिए आपको लगा कि जल्दी ठीक करना और आपने एक साथ काफ़ी सारी दवाइयाँ खा ली, उससे दर्द तो ठीक नहीं होगा, बुखार तो ठीक नहीं होगा, लेकिन आपको क्या हो जाएगी, टॉक्सिसिटी हो जाएगी, जिससे आपकी तबीयत और ज़्यादा पहले से ख़राब हो सकती है। इसलिए आप हमेशा जो Dose डॉक्टर द्वारा बताई जाए उसी Dose को लीजिएगा। नेक्स्ट है नोजिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, और क्या हो सकता है, रैशेज हो सकते हैं बॉडी पे, और किसी भी टाइप की एलर्जी हो सकती है बॉडी में। मेनली एलर्जी में क्या होता है कि वहाँ पे रेड रेड ऐसे चकत्ते पड़ जाते हैं बॉडी पे। नेक्स्ट मेडिसिन के बारे में हम बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है हमारे पास कौन सी, Ibuprofen tablets. Ibuprofen tablet है कौन सी फैमिली से बिलोंग करती है? नसेट्स होती है, मतलब non steroid anti inflammatory drugs होती हैं। ये 200 हंड्रेड में भी आती है, ये 400 हंड्रेड में भी आती है। इसका यूज़ किस लिए किया जाता है? पेन को रिलीफ देने के लिए। अगर आपकी बॉडी में पेन हो रहा है तब हम इस मेडिसिन का यूज़ करते हैं। ये मार्केट में किस नाम से आते हैं? आइबू जैसे के नाम से आपको ये दुकान पे मिल जाती है। एंटी इन्फ्लामेटरी भी होती है और एनाल्जेसिक्स भी होती है। एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक्स ये इस मेडिसिन का होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके यूज़ की। इसका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है? अगर आपको पेन हो रहा है, कहीं भी बॉडी में पेन हो रहा है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर पेनफुल मेंस्ट्रुअल पीरियड्स है, अगर मेंसेस के टाइम पे पेन हो रहा है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। माइग्रेन की कंडीशन है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। रूमेटाइड आर्थराइटिस की वजह से हो रहा है तब आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हेडेक हो रहा है तब भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। मेडिसिन आती है हमारे पास किसमें? 200 और 400 हंड्रेड एम जी की उसमें आती है। लगभग सभी की Dose सेम होती है कि आप इसे दिन में तीन से चार बार ले सकते हैं और मैक्सिमम आपको छः घंटे का गैप रखना है और जैसे दर्द ठीक हो जाए वैसे ही तुरंत आपको इन दवाइयों को बंद कर देना है। आपको इन दवाइयों को ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। Dose मैं आपको बता चुका हूँ कि क्या करना है कि खाना खाने के बाद आपको Dose लेना है। आप तीन से चार टैबलेट डेली ले सकते हैं और आपको इसमें कम से कम छः घंटे का गैप रखना है। अगर आपकी एक Dose लेते ही दर्द ठीक हो जाता है तो आपको नेक्स्ट Dose नहीं लेनी है। अब बात करते हैं कि वर्क कैसे करते हैं मेडिसिन। ये जैसे आपने मेडिसिन ले लिया, लेकिन हमारे शरीर में क्या होता है, जो केमिकल मैसेंजर होते हैं जो क्या करते हैं, पेन और फीवर कोज करते हैं, ये उनको जाके क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है। आपको अच्छे समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास यहाँ पे केमिकल क्या आ रहे हैं, मैसेंजर आ रहे हैं, ठीक है जी। ये पेन और फीवर कोज हमें यहाँ पे आके हमें क्या करते हैं, पेन और फीवर कोज करते हैं। लेकिन ये जब मेडिसिन देंगे तो यहाँ करेगा, ये यहीं को यहीं पे ब्लॉक कर देगा, ये यहाँ से आगे नहीं आने देगा, जिससे हमें क्या नहीं होगा, पेन और फीवर नहीं होगा। ये मेडिसिन ऐसे वर्क करते हैं। ये क्या कर देते हैं, जो केमिकल्स रिलीज हो रहे होते हैं उन्हें ही ब्लॉक कर देती हैं। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया तो मैं एक बार और अच्छे से समझा देता हूँ, आपको आसान रहेगा। जैसे मान लीजिए कोई भी चीज़ है, अगर मान लीजिए यहाँ से मान लीजिए ये केमिकल्स जा रहे हैं और यहाँ पे जाके हमें इफेक्ट शो करेंगे, तो ये मेडिसिन क्या करेगी, इनको यहीं, इन केमिकल्स को यहीं पे ब्लॉक कर देगी ताकि ये इससे आगे ना जा पाए। अगर ये इससे आगे नहीं जाएंगे तो आपको यहाँ पे अगर पेन और फीवर महसूस हो रहा है तो आपको ये पेन और फीवर महसूस ही नहीं होगा, क्योंकि ये यहाँ से ब्लॉक कर देंगे और यहाँ से ये बैक हो जाएंगे। ये नॉर्मल आपको एक समझाने के लिए मैंने बताया है। नेक्स्ट बात करते हैं इनके Side effects की। Side effects में सबसे पहले हम बात करते हैं क्या है कि लीवर डैमेज हो सकता है, आप अगर इसका लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर सकते हैं, किडनी प्रॉब्लम हो सकती है, नोजिया, रैश, एलर्जी, ये तकरीबन हर किसी के कॉमन Side effects होते हैं और साथ में डायरिया भी हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे वोवेरान। ये जो वोवेरान है मार्केट में वोवेरान नाम से आती है, लेकिन इसके अंदर क्या होता है, डिक्लोफिनेक होता है, डिक्लोफिनेक टैबलेट होती है। ये किस फिफ्टी एम जी की भी आती है और हंड्रेड एम जी में भी आती है। लेकिन ये क्या करती है, गैस्ट्रिक इरिटेशन, मतलब क्या करती है ये गैस्ट्रिक में, मतलब आपके पेट में प्रॉब्लम करते हैं, इरिटेशन करती है। और इसका यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं हम? मसल पेन में, टूथ एके में, अगर रूमेटिक पेन मतलब मान लीजिए जोड़ों में दर्द हो रहा है तब आपका यूज़ का यूज़ कर सकते हैं। और मेन हम बात करते हैं इसका यूज़ कैसे किया जाता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहीं भी जॉइंट में कहीं भी पेन हो रहा है, लेग में पेन हो रहा है, थाई में पेन हो रहा है या फिर टेस्टिस में पेन हो रहा है, किसी भी कारण से आपको ये पेन हो सकता है, दर्द हो रहा है, उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, वोवरोन का यूज़ करते हैं। ओस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन में भी यूज़ करते हैं, रूमेटाइड अर्थराइटिस के भी कंडीशन में हम यूज़ करते हैं, जिसमें जोड़, जिसे हम नॉर्मल भाषा में कहते हैं जोड़ों में दर्द होना, फीवर में भी इसका यूज़ किया जाता है। अब इसके साइड इफेक्ट्स के बारे से करने से पहले इसके Dose की बात कर लेते हैं। अगर ये हंड्रेड एम जी, ये फिफ्टी और हंड्रेड एम जी दोनों में आता है, और अगर आप हंड्रेड एम जी देते हैं तो आपको इसको दिन में सिर्फ केवल एक बार देना होता है, बाकी आप डॉक्टर की सलाह से इस मेडिसिन को ले सकते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें कि सबके ही कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, लीवर डैमेज होता है, नोजिया है, वॉमिटिंग है, डायरिया है, रैश है और एलर्जी रिएक्शन शो करता है। अब बात करते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, किन किन कंडीशन में आपको आइबुप्रोफेन, ये जो हमारी मेडिसिन है वोवरोन, आपको नहीं लेनी है। आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको स्टमक इन्फेक्शन है तब इसको नहीं लेनी है। अगर आपके गैस्ट्रिक में ब्लीडिंग हो रही है, अगर आपको गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग है, पहले से हिस्ट्री है, तब आपको उस कंडीशन में बिल्कुल भी नहीं लेनी है। किडनी डिजीज़ हो रखी है आपको कोई, या फिर कोई मेडिसिन चल रही है किडनी की, तो आपको डॉक्टर को बतानी है ये प्रॉब्लम्स है मुझे, तो आपको ये दवाई नहीं लेनी है। अगर स्किन रैशेज हो जाते हैं आपको तब ये मेडिसिन नहीं लेनी है। अगर हार्ट अटैक आया हुआ है पेशेंट को कभी पहले, तब आपको ये मेडिसिन नहीं देनी है। स्ट्रोक की कंडीशन है तब नहीं देनी है। अगर पेशेंट को अस्थमा है, अगर सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, प्रॉब्लम होती है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन में भी इन मेडिसिन को नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रामाडोल। ट्रामाडोल क्या है, सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है दर्द के लिए। ये क्या करती है, मॉडरेट टू सीवियर पेन के लिए हमें क्या करती है, ट्रीट करती है। आप देख सकते हैं मार्केट में किस नाम से आते हैं, इनोडोल के नाम से आती है, हंड्रेड में भी आती है, फिफ्टी में भी आती है और इसके और भी आते हैं। अब बात करते हैं जो ट्रामाडोल होती है, ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट्स होती हैं, ये क्या करती हैं, अगर आपके शरीर में कहीं भी दर्द हो रहा है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जॉइंट पेन में यूज़ कर सकते हैं, कमर में दर्द हो रहा है, कंधे में दर्द हो रहा है, किसी भी टाइप का अगर आपको दर्द हो रहा है उसको ठीक करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है, ट्रामाडोल का यूज़ किया जाता है। मसल पेन में भी इसका यूज़ किया जाता है, टूथ हैकी में भी इसका यूज़ किया जाता है, ओस्टियोआर्थराइटिस में भी इसका यूज़ किया जाता है और रूमेटाइड अर्थराइटिस में भी इसका यूज़ किया जाता है। और ट्रामाडोल के बारे में एक बात है, ख़ास बात, कि अगर आप ट्रामाडोल लम कुछ टाइम तक लेते हैं तो इसकी क्या हो सकती है, आदत भी पड़ सकती है। ये क्या होती है, हैबिचुअल ड्रग होती है, जिसकी वजह से आपको ट्रामाडोल की आदत पड़ जाती है और ट्रामाडोल के बिना आपको नींद नहीं आएगी, आपको दर्द लगेगा, लगेगा क्या कि मेरी बॉडी में पेन हो रहा है और आपको मन करेगा कि मैं बार बार ट्रामाडोल खाऊं। ये एक हैबिचुअल है, आदत डालने वाली मेडिसिन है, इसलिए आप इस मेडिसिन को अपने आप ना लें कभी भी। आप हमेशा डॉक्टर की किसी भी मेडिसिन को आप अपने आप ना लें, आप हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही मेडिसिन लें और डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन लें। अब इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करते हैं। साइड इफेक्ट्स में सबसे पहले क्या होता है, लीवर डैमेज हो सकता है। अगर आप इसका लॉन्ग टाइम तक यूज़ करेंगे तो क्या हो सकता है, लीवर डैमेज हो सकता है। कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करते हैं कि नोजिया हो सकता है, जी मिचलाना हो सकता है, उल्टी आ सकती है, डायरिया हो सकता है, रैश हो सकती है, एलर्जी रिएक्शन मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जिसमें क्या होता है बॉडी पे ऐसे रेड रेड से चकत्ते पड़ जाते हैं या फिर और किसी टाइप की भी एलर्जी आपको हो सकती है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं न्यूमोसलाइड टैबलेट की। ये जो न्यूमोसलाइड टैबलेट है ये किस, ये भी क्या है, नसेट्स है। नॉन सेट्स का मतलब क्या होता है, non steroid, non steroid anti inflammatory drugs. ये non steroid anti inflammatory drugs होती है। आप देख सकते हैं न्यूमोसलाइड किस नाम से आती है, निसिप के नाम से आती है, हंड्रेड एम जी में आती है। और इसका यूज़ हम पेन के साथ साथ किस में करते हैं, फीवर में भी। अगर पेशेंट को फीवर है और पेन है तब भी हम इस मेडिसिन को पेशेंट को देते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूजेस एंड बेनिफिट्स की। सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किस में किया जाता है, किस कंडीशन में, पेन की कंडीशन में किया जाता है। डिसमेनोरिया की कंडीशन में अगर मान लीजिए क्या है, पेनफुल पीरियड्स आ रहे हैं, मेंस्ट्रुअल बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स हो रहा है मेंस्ट्रुअल के टाइम में, पेट में जैसे जिसे हम क्रैम्प्स क्या कह सकते हैं, मरोड़े उठ रहे हैं, ऐठन हो रही है, तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। डेंटल पेन मतलब अगर आपका कोई भी दांत से रिलेटेड कोई भी दांत में दर्द हो रहा है या फिर आपने कुछ करवाया है, दांत में जाड़ निकलवाई है, तब भी इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। और हम बात करते हैं इसके Side effects की। इसके Side effects की बात करें तो क्या होता है, सबसे पहले आपको डायरिया हो सकता है, नोजिया हो सकती है, वोमिटिंग हो सकती है, और क्या हो सकता है, चेंजेस इन हेपेटिक, आपके जो हेपेटिक एंजाइम्स होते हैं उनमें भी चेंजेस हो सकता है। गाइस अगर आपको वीडियो में कुछ समझ नहीं आता तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं कि ये चीज़ हमें समझ नहीं आई है, मैं वहाँ पे आपका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और आपको किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं Etoricoxib टैबलेट्स के बारे में। ये मार्केट में किस नाम से आता है, इटोबोन के नाम से आती है। ये 60 में भी होती है, 90 में भी होती है और 120 एम जी में भी आती है। लेकिन मेनली किसका यूज़ होता है, 90 का यूज़ होता है, इटोबोन के नाम से आती है। और इसका यूज़ सबसे ज़्यादा किस में किया जाता है, अगर मान लीजिए कोई भी जॉइंट्स और जॉइंट से रिलेटेड पेन है, बोन मसल्स में कोई भी रिलेटेड पेन है, वहाँ पे स्वेलिंग हो रही है, इन्फ्लेमेशन हो रहा है, तब हम क्या करते हैं, Etoricoxib का यूज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किसमें किया जाता है, जॉइंट और जॉइंट से पेन के लिए। पेन है, सिंपल पेन भी हो रहा है तब भी यूज़ करते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हैं, जोड़ों के दर्द में, रूमेटाइड अर्थराइटिस, गोट अगर आपका क्या है यूरिक एसिड की वजह से भी दर्द हो रहता है तब भी इसका यूज़ कर सकते हैं। डेंटल पेन मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि दांत में कोई भी दर्द हो रहा है उस कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। लेकिन मेनली इसका किसमें यूज़ किया जाता है, बोन से रिलेटेड कोई भी अगर मान लीजिए दर्द है, बोन से मसल्स में कोई भी पेन हो रहा है तो अब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके Side effects की बात करें, इसके कॉमन कुछ Side effect है, जैसे नोजिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, हेडेक हो सकता है, आपको डिजीनेस आ सक हो सकता है, स्टमक पेन हो सकता है। और बात करें कि क्या हो सकता है Side effect में, आपकी जो स्किन और आइज़ का कलर है वो कैसा हो सकता है, येलो हो सकता है। और क्या कर सकता है, ब्लर्ड विजन हो सकता है। आप नाइट के टाइम इस मेडिसिन को अगर ले रहे हैं तो आप ड्राइव ना करें।
ठीक है जी, और आपका बीपी इंक्रीज हो सकता है। और यूटीआई, यूटीआई का क्या मतलब होता है? यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी हो सकता है इस मेडिसिन की वजह से। आपको इसलिए जो PAINKILLERS हैं आपको डेली कॉमन लाइफ में यूज़ नहीं करनी चाहिए ज़्यादा। अगर आपको कुछ दर्द है या तकलीफ़ है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह करके ही इन मेडिसिन का यूज़ किया कीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं Dolomex DT. Dolomex DT के बारे में बात करते हैं, ये किस लिए यूज़ किया जाता है? ओस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन में यूज़ करते हैं, रूमेटॉइड आर्थराइटिस की कंडीशन में यूज़ करते हैं। और अगर कहीं भी पेन और स्वेलिंग हो रही है कहाँ पे, आपके जॉइंट्स में, मसल्स में, तब हम इसका यूज़ करते हैं। किस नाम से आती है? डोलोनेक्स डीटी के नाम से आती है। इसके अंदर क्या साल्ट होता है? पीरोक्सिकैम होता है, जो कितना होता है? ट्वेंटी एम जी होता है। ये कौन सी टैबलेट्स होती हैं? ये डिस्पर्सिबल टैबलेट्स होती हैं। इसका यूज़ किस कंडीशन में किया जाता है? फीवर की कंडीशन में, हेडेक की कंडीशन में, पेन की कंडीशन में, जॉइंट की जॉइंट पेन की कंडीशन में, मसल पेन की कंडीशन में और टूथएक में भी इनका यूज़ किया जाता है। मोस्टली इनके यूजेस और side effects mostly medicine mostly pain killers के सेम ही हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइड इफेक्ट्स। इसमें भी क्या है, वोमिटिंग हो सकता है, स्टमक पेन हो सकता है, नोजिया हो सकता है, हेडेक हो सकता है और डिजीनेस हो सकती है पेशेंट्स को। नेक्स्ट बात करते हैं कीटोडीटी मेडिसिन की। इसका सबसे ज़्यादा उपयोग कौन करते हैं? इसका सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं डेंटल डॉक्टर्स, जो बीडीएस डॉक्टर होते हैं। आप डेंटिस्ट के पास जाएंगे तो सबसे ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं। डेंटिस्ट सबसे ज़्यादा किसका यूज़ करते हैं? कीटोरोल डीटी मेडिसिन का यूज़ करते हैं। टेन एम जी में भी आता है। और इसमें हम क्या कर, इसमें किस नाम से आता है मार्केट में? कीटोरोल के नाम से आता है। इसका नाम क्या है? कीटोरोलोक ट्रोटामाइन टैबलेट है, टेन एम जी में आता है। और हम इसके बारे में बात करते हैं, क्या करते हैं इसका हम किस लिए यूज़ करते हैं। अगर मान लीजिए आपके दांत में दर्द हो रहा है, शॉर्ट टर्म में आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, आपको जल्दी आराम आना है, तब आप इसका यूज़ करते हैं, कीटोरोल डी टी का यूज़ करते हैं। और इसका बात करते हैं कि अगर आप इसका, अगर आपको कहाँ पे किस वजह से दर्द हो रहा है, अगर मान लीजिए कोई ट्रोमेटिक पेन है, कोई इंजरी के बाद, कोई चोट लगने के बाद आपको दर्द हो रहा है, तब भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको क्या है, ऑपरेशन होने के आपका कोई ऑपरेशन हुआ है उसमें, उसके बाद पोस्ट ऑपरेटिव पेन फ्रैक्चर्स है, तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। टूथ है कि मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ उस कंडीशन में। और मसल से रिलेटेड कोई पेन है, मसल स्केलेटल से पेन है, तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके कुछ साइड इफेक्ट्स के हम बारे में बात करते हैं जो थोड़े सबसे डिफरेंट है। इसमें क्या हो सकता है, स्वेलिंग हो सकती है कहाँ पे, फेस पे, लिप्स पे, आईलिड्स पे, टंग पे, हैंड पे, फीट पे आपको इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको किसी भी मेडिसिन का कोई साइड इफेक्ट होता है तो आपको क्या करना है, उसी टाइम पे उसका यूज़ करना बंद कर देना है। और इस मेडिसिन से आपको क्या हो सकता है, आपको वेट गेन भी हो सकता है, स्किन रैशेज भी हो सकते हैं कि मान लीजिए आपका वेट है, एकदम से आपको लगेगा कि मेरा वेट गेन होने लगा है, माउथ में अल्सर हो जाते हैं, हेडेक भी हो सकता है, स्वेलिंग बता चुका हूँ मैं आपको कहाँ कहाँ कौन कौन से एरिया में स्वेलिंग होगी, और डायरिया। अगर आपको किसी भी मेडिसिन से कोई भी साइड इफेक्ट होता है, आपको उस मेडिसिन को तुरंत लेना बंद कर देना चाहिए और अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करना चाहिए। नेक्स्ट हम मेडिसिन की बात करते हैं एसिलोफिनैक टैबलेट्स। जो एसिलोफिनैक टैबलेट्स होती हैं ये भी क्या होती हैं, non steroidal anti inflammatory drugs होते हैं। गाइस वीडियो को लास्ट तक कंप्लीट देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि सबसे बेस्ट मेडिसिन कौन सी है और सबसे सेफ मेडिसिन कौन सी है जो आप यूज़ कर सकते हैं, और इनके कुछ मेडिसिन के कॉम्बिनेशन बताऊंगा जो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं पेन की कंडीशंस में। अब बात करते हैं इसके यूजेस का। इसका यूजेस भी कहाँ किया जाता है, किसी भी टाइप का पेन हो रहा है, जॉइंट पेन में, मसल पेन में, टूथ एके में, ओस्टियोआर्थराइटिस में और रूमेटाइड अर्थराइटिस में भी इसका हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइड इफेक्ट्स की। अगर आप इस मेडिसिन को लेते हैं, अगर आपने हाई Dose ले ली है, कुछ भी मतलब मान लीजिए आपको कम टैबलेट लेनी थी लेकिन आपने गलती से ज़्यादा टैबलेट ले ली, तो आपको क्या साइड इफेक्ट्स हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, स्टमक पेन हो सकता है, एपिगैस्ट्रिक पेन हो सकता है, नोजिया, इनडाइजेशन की कंडीशन भी हो सकती है। आपको लगेगा हमेशा, और आपको क्या लगेगा कि आपका पेट भरा भरा सा है, आपको भूख भी इसमें क्या लगेगी, कम लगेगी। इस मेडिसिन का ये साइड इफेक्ट है। डायरिया हो सकता है, हार्ट बर्न की कंडीशन हो सकता है, लॉस ऑफ एपेटाइट मैं बता चुका हूँ। नेक्स्ट हम बात करते हैं नेप्रोक्सिन टैबलेट। जो नेप्रोक्सिन टैबलेट है इसका मेनली यूज़ किस लिए किया जाता है, ये इसका यूज़ भी पेन और इन्फ्लेमेशन के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन मेनली किस कंडीशन में किया जाता है, माइग्रेन के पेन में हम किसका यूज़ करते हैं, नेप्रोक्सिन टैबलेट का यूज़ करते हैं। ये मार्केट में किस नाम से आता है, ये मार्केट में आता है नेप्रोक्सिन के नाम से आता है। ये ढाई सौ एम जी की टैबलेट्स होती हैं, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती हैं। नेक्स्ट हम इसका बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किस कंडीशन में करते हैं हम। यहाँ पे लिखा नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ आपको, माइग्रेन की कंडीशन में इसका अच्छे से यूज़ किया जाता है। माइग्रेन की कंडीशन में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है और रूमेटाइड अर्थराइटिस में भी हेल्प करती है, एनक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस में भी हेल्प करती है, ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी हेल्प करती है, गोट में भी हेल्प करती है, मसल पेन की कंडीशन में भी करती है और पीरियड्स में भी हेल्प करती है। मैं इन सबको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, अगर मैं बार बार एक्सप्लेन करूँगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। आशा कर रहा हूँ आपको यह वीडियो समझ आ रही होगी। साइड इफेक्ट की बात करते हैं, इसके भी कुछ कॉमन ही साइड इफेक्ट होते हैं कि कॉमन कुछ सीरियस साइड इफेक्ट होते हैं, कॉमन साइड इफेक्ट्स होते हैं, नोजिया हो गया, वॉमिटिंग हो गया। सीरियस क्या है, अगर आप इसका लॉन्ग टाइम तक यूज़ करते हैं, ओवरडोज लेते हैं, तो आपका लीवर भी डैमेज हो सकता है, डायरिया भी हो सकता है, रैशेस भी होती हैं और एलर्जी रिएक्शन भी कई पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं कि उन्होंने मेडिसिन ली और उनको क्या है, रेड रेड से चकत्ते पड़ना बॉडी पे दिखने शुरू हो जाते हैं। अब गाइस हम कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन टैबलेट्स के बारे में बात करते हैं जो मार्केट में अवेलेबल है और जिसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। इसमें आपके सब पेन के साथ साथ अगर बुखार के साथ साथ आपके शरीर में दर्द भी हो रहा है तब भी उन्हें क्या कर देती है, ट्रीट कर देती है। सबसे पहले बात करते हैं किस नाम, किस कॉम्बिनेशन से आती है मार्केट में, आइबुप्रोफेन प्लस पैरासीटामोल के नाम से आती है। नेक्स्ट बात करते हैं डिक्लोफेनाक प्लस पैरासीटामोल के नाम से आती है। थर्ड मेडिसिन बात करते हैं नीमोसलाइड प्लस पैरासीटामोल के नाम से आती है। फोर्थ की बात करते हैं हम एसिलोफिनैक प्लस पैरासीटामोल के नाम से आती है। और नेक्स्ट हम लास्ट में बात करते हैं किस नाम से, ट्रामाडोल प्लस पीसीएम के नाम से आती है। इन मेडिसिन का आप यूज़ तब कर सकते हैं, ट्रामाडोल पीसीएम का या एसिलोफिनैक पीसीएम का। इसमें क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपको बुखार के साथ साथ क्या हो रहा है, दर्द भी है शरीर में, तब आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे बेस्ट मेडिसिन की और सेफेस्ट मेडिसिन की। अगर सबसे बेस्ट मेडिसिन की बात करें तो इसमें कौन कौन सी मेडिसिन आती है हमारे पास, ट्रामाडोल आती है और एसिटामिनोफेन आती है। और सेफ मेडिसिन की बात करें तो सबसे सेफ मेडिसिन रहती है, उसका क्या नाम है, एसिलोफिनैक प्लस पैरासीटामोल मेडिसिन रहती है। गाइस आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको कुछ वीडियो में कुछ डाउट, आप कुछ पूछना चाहते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को लाइक जरूर करें। गाइस आप वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.